जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं BA second semester Hindi की क्लासेस, जिसमें आपको आज पढ़ाया जाएगा karyalayi hindi का स्वरूप, उसका उद्देश्य, उसके क्षेत्र और उसकी परिभाषा को हम आपको बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर बताएंगे। अगर आपने सिलेबस नहीं देखा हो या ना पता हो तो आप चैनल पर विजिट कीजिए, ba second semester Hindi classes के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। वहाँ पर आपको सिलेबस की भी वीडियो मिल जाएगी, साथ साथ होने वाली जो क्लासेस हैं सभी वहाँ पर प्राप्त हो जाएंगी। अगर आप PDF फॉर्म में चाहते हैं सिलेबस या जो भी क्लासेस कराई जा रही हैं, चैप्टर फर्स्ट जो अभी हो रहा है उसका नोट्स चाहते हैं तो आप TELEGRAM चैनल ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आपको नोट्स सभी प्रोवाइड कराए जाते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि पूरा आपका सिलेबस जो है यहाँ पर कवर कराया जाएगा। तो चलिए देखते हैं karyalayi hindi आखिर होता क्या है, इसके विषय में जानेंगे। सर्वप्रथम हम हिंदी को जान लेते हैं और हिंदी के कितने भाग हैं जिसमें से karyalayi hindi आती है हम समझ लेंगे, फिर हिंदी को हम पढ़ेंगे। एक प्रकार से जैसे हम किसी भी चीज़ को पढ़ने समय, किसी कहानी को सुनते समय, एक किसी गाने को सुनते समय एक तर्ज बनाते हैं, उसके पश्चात गाते हैं, उसी प्रकार एक भूमिका बनाकर हम शुरू करेंगे। फिर हम karyalayi hindi को पढ़ेंगे कि karyalayi hindi की आखिर उत्पत्ति कहाँ से हुई, किसका यह प्रकार है, हिंदी के कितने प्रकार हैं, उसके पश्चात हम karyalayi hindi को समझेंगे। मनुष्य जो है वह एक सामाजिक प्राणी है और भाषा समाज के सदस्यों के बीच संपर्क एवं संवाद का माध्यम बनी रहती है। भाषा जो है वह मनुष्य के या वहाँ के जो सदस्य हैं उनके बीच संवाद का माध्यम बनती है, अर्थात भाषा के आधार पर ही लोग अपनी बातों को एक दूसरे को अभिव्यक्त कर पाते हैं, बता पाते हैं, समझा पाते हैं और दूसरों के भावनाओं को वह जान पाते हैं। बिना संपर्क और संवाद के कोई भी समाज जीवंत नहीं माना जा सकता, अर्थात बिना भाषा के किसी भी समाज का अस्तित्व संभव ही नहीं है। अगर आप सोचें कि भाषा ही ना होता, हम बोल ही ना पाते, तो क्या किसी समाज का अस्तित्व होता? नहीं होता। वही बात यहाँ पे कही जा रही है कि भाषा जो है एक समाज के अस्तित्व के लिए बहुत ही आवश्यक भूमिका निभाती है। जिस प्रकार मनुष्य को खाने के लिए अन्न, पीने के लिए पानी और पहनने के लिए कपड़े की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार आपस में संपर्क और संबंध बनाए रखने के लिए भाषा की आवश्यकता होती है। भाषा से ही मनुष्य अपना जीवन सुगम बनाता है। आपको बहुत ही आसान भाषा में, आपके एक घरेलू भाषा में यहाँ पर बता रहे हैं हम आपको कि जिस प्रकार किसी एक मनुष्य को खाने के लिए अन्न जरूरी होता है और पीने के लिए पानी जरूरी होता है, उसी प्रकार एक समाज में सदस्यों का संपर्क बनाए रहने के लिए भाषा की बहुत अधिक आवश्यकता होती है, क्योंकि भाषा से ही मनुष्य जो है वह अपना जीवन सुगम बनाता है, आसान बनाता है। वर्षों की यात्रा के पश्चात भाषा में निरंतर परिवर्तन होते रहे हैं और भाषा का महत्व भी लगातार बढ़ता गया है। समाज के बीच संवाद, संप्रेषण और संबंध स्थापन भाषा का प्राथमिक कार्य है, किंतु भाषा समाज की एक सीधी और सरल रेखा में चलने वाली इकाई नहीं है। समाज तथा इसके सदस्यों के अस्तित्व और चरित्र के अनेक आयाम होते हैं और इन सभी आयामों के संदर्भ में भाषा की विशिष्ट भूमिका होती है। किसी भी समाज में जो सदस्य होते हैं उनकी भाषा शैली से, उनके बिहेवियर से ही उनके बारे में पता चलता है। भाषा में विभिन्न भाषाओं में संवाद होते हैं और इन सभी भाषाओं की एक अपनी एक यात्रा रही है, लेकिन भारतीय समाज की संपर्क भाषा हिंदी ने जहां वैदिक संस्कृत से यात्रा करते हुए आधुनिक हिंदी का स्वरूप ग्रहण किया है, वह सामाजिक क्रिया का आधार है। यह बात कर रहा है कि जिस प्रकार किसी भी सब्जेक्ट की, किसी भी चीज़ की एक प्रकार से क्रमानुसार उसका विकास हुआ है, पहले वो क्या था, फिर धीरे धीरे उसके विकास हुए, चरण हुए, विकास के चरण आए अनेक, फिर वह विकसित होकर आधुनिक समय में कैसा हो गया है, यही सब बातें होती हैं। तो भाषा किस प्रकार से विकास किया, उसका निरंतर विकास होता गया। सबसे पहले वैदिक संस्कृत से शुरू हुआ भाषा की यात्रा और आज आधुनिक हिंदी पर आकर वह पहुंच चुका है। समाज निरंतर अपने विकास के साथ साथ भाषाओं का भी विकास करता है। समाज में होने वाले परिवर्तन की तरह ही उसकी अपनी भाषा में भी कभी स्थैर्य नहीं रहा है। इसलिए निरंतर परिवर्तनों की धार पर चलकर हिंदी ने अनेकों रूपों के साथ वर्तमान में समाज के सम्मुख उपस्थित है। हिंदी की प्रयोजनीयता के आधार पर उसके विभिन्न प्रकार हैं। कौन कौन से प्रकार? एक तो साहित्यिक हिंदी है, जो कि आप पढ़ेंगे आगे चलकर, आपका nd semester है, थर्ड फोर्थ से चल के आप फिफ्थ में पढ़ेंगे साहित्यिक। karyalayi hindi, जो कि हमारा nd semester में हमें पढ़ना है। यहाँ तक अब हम पहुँच गए। अब हम karyalayi hindi के विषय में इसके आगे जानकारी लेंगे। तो हिंदी जो है वह साहित्यिक हिंदी, karyalayi hindi, व्यावसायिक हिंदी, विधिपरक हिंदी, जनसंचार के माध्यमों की हिंदी, वैज्ञानिक और तकनीकी हिंदी, सामाजिक हिंदी, इतने प्रकार की हिंदियाँ होती हैं। कितने प्रकार की? सात प्रकार की। किसके आधार पर? प्रयोजनीयता के आधार पर सात प्रकार की हिंदी होती हैं, जिसमें एक karyalayi hindi भी भाग है। वैसे तो karyalayi hindi अपने आप में एक व्यापक अर्थ की अभिव्यक्ति रखता है। चूँकि साहित्यिक क्षेत्र हो अथवा व्यावसायिक पत्रकारिता का क्षेत्र हो या विज्ञान और तकनीकी का क्षेत्र हो, सभी क्षेत्रों से संबंध कार्यालयों में काम करने वाले व्यक्ति एक तरह से karyalayi hindi का ही प्रयोग करते हैं और इसीलिए karyalayi hindi अपने आप में व्यापक अर्थ की व्यंजना अभिव्यंजना रखता है। जैसे कि किसी भी प्रकार का विभाग हो, कृषि क्षेत्र आप मान लीजिए, कृषि के जो आपके विभाग देखने को मिलेंगे, आपको साहित्यिक क्षेत्र में जो विभाग मिलेंगे, कार्यालय आपका कॉलेज में जो मिलेगा, आपके पुलिस थाने पे जो विभाग मिलेगा, हर जगह प्रयोग की जाने वाली भाषा कौन सी है, वह है karyalayi hindi। और इतने व्यापक क्षेत्र में इसका प्रयोग किया जा रहा है तो इसका अर्थ भी बहुत ही व्यापक है। चलिए karyalayi hindi का अभिप्राय समझते हैं, अर्थात उससे हमें क्या समझना चाहिए उसका अर्थ समझते हैं। karyalayi hindi का अभिप्राय उस हिंदी से है जिसका प्रयोग सरकारी कार्यालयों के दौरान दैनिक कार्यों में होता है। अर्थात सरकारी जो कार्यालय होते हैं उनमें दैनिक कार्यों में प्रयोग की जाने वाली जो भाषा हिंदी होती है उसे ही karyalayi hindi कहते हैं। दूसरे शब्दों में अगर हम समझें, वह हिंदी जिसका प्रयोग वाणिज्यिक, पत्राचार, प्रशासन, व्यापार, चिकित्सा, योग, संगीत, विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी आदि क्षेत्रों में होता है उसे karyalayi या कामकाजी हिंदी कहते हैं। अर्थात जितने प्रकार के आपके कार्यालय पाए जाते हैं, सरकारी कार्यालय या फिर गैर सरकारी कार्यालयों में भी karyalayi hindi का प्रयोग किया जाता है। लेकिन एक परिभाषा के अनुसार जब हम बताते हैं तो सरकारी कार्यालयों के दैनिक कार्यों में प्रयोग की जाने वाली हिंदी को हम karyalayi hindi कहते हैं। karyalayi hindi के स्वरूप की बात करें तो karyalayi hindi सामान्य रूप से वह हिंदी है जिसका प्रयोग कार्यालयों के दैनिक कामकाज के व्यवहार में लिया जाता है। विभिन्न विद्वानों ने यह माना है कि चाहे वह किसी भी क्षेत्र का कार्यालय हो, उसमें प्रयोग की जाने वाली का हिंदी जो होती है वह karyalayi hindi ही कहलाती है। हमने आपको पहले ही बताया, किसी भी प्रकार का क्षेत्र हो, वह उसमें जो कार्यालय होगा उसमें प्रयोग होने वाली हिंदी जो होगी वह karyalayi hindi ही होगी। भारतीय संविधान में राजभाषा संबंधी प्रावधान 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान में अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यानवे इक्यावन तक राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख किया गया है। कब से कहाँ से कहाँ तक? तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन तक राजभाषा संबंधी प्रावधान किया गया है, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन तक। इन अनुच्छेदों को अध्यायों में विभाजित किया गया है और उन संवैधानिक प्रावधानों को यथानुरूप यहाँ दिया जा रहा है। आगे हम देखेंगे karyalayi hindi की परिभाषा। अब हम देखेंगे, हमने उसके अर्थ को समझ लिया, उसके एक प्रकार से स्वरूप को समझ लिया। अब हम विद्वानों के द्वारा दी गई karyalayi hindi की परिभाषा को जानेंगे। श्री ठाकुर दास, यहाँ पर ठाकुर होगा, श्री ठाकुर दास का कथन है कि प्रयुक्ति के आवश्यक तत्वों के रूप में हमने तकनीकी तथा वैज्ञानिक शब्दावली, विशिष्ट शाब्दिक अन्विति तथा भाषा संरचना की बात कही है।
इनके आधार पर karyalayi hindi का एक विशिष्ट रूप प्रयुक्ति के रूप में विकसित हो गया है। आगे देखेंगे डॉक्टर श्याम सुंदर जी क्या कहते हैं। डॉक्टर श्याम सुंदर जी द्वारा संपादित कोश जो है वह हिंदी सागर, उसमें वह कहते हैं कि वह भाषा जो सरकारी कामकाज तथा न्यायालयों के लिए स्वीकृत हो उसे राष्ट्रभाषा कहते हैं। और डॉक्टर भोलानाथ तिवारी क्या कहते हैं, वह अपने संपादित उनके द्वारा लिखित उन्होंने जो बनाई भाषा विज्ञान कोश उसमें लिखा है karyalayi hindi के बारे में, वह भाषा जो एक देश से दूसरे देश के राजनयिक पत्र व्यवहार या बातचीत में होती है, यह भाषा अत्यंत शिष्ट तथा औपचारिक होती है, वह karyalayi hindi कहलाती है। जैसे कि आप समझ सकते हैं कोई देश दूसरे देश से जब पत्राचार की बातें करता है, पत्राचार से बातें करता है, किसी रिक्वेस्ट को, किसी एक प्रकार से प्रस्ताव को प्रस्तावित करता है या आर्डर पास करता है, तो वह किस भाषा में करता है? karyalayi hindi भाषा में। आप थाने की बात कर लीजिए, जो कमिश्नर होगा आपके दरोगा को जो आर्डर देगा, एक लिखित रूप में जब आर्डर देगा तो वह किस भाषा में देगा? आपको karyalayi hindi भाषा में देगा। अपने अधीनस्थ जो भी अधिकारी होंगे, उनके उच्च अधिकारी जो होंगे वह karyalayi भाषा में ही लिखित आपको आदेश देंगे या जो भी प्रस्ताव रखेंगे, जो भी होगा वह karyalayi भाषा में ही होता है। आगे हम देखेंगे राजभाषा के विषय में। राजभाषा का अर्थ है संविधान द्वारा स्वीकृत सरकारी कामकाज की भाषा। राजभाषा अर्थात राज्य में प्रयोग की जाने वाली भाषा, संविधान द्वारा जो स्वीकृत हो, सरकारी कामकाज में जिस भाषा का प्रयोग हो रहा हो, वह क्या कौन सी भाषा होती है? राजभाषा होती है। किसी देश का सरकारी कामकाज जिस भाषा में करने का कोई निर्देश संविधान के प्रावधान द्वारा दिया जाता है, वह उसे उसी देश की राजभाषा कहा जाता है। भारत के संविधान में हिंदी भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया गया है, किंतु साथ ही यह भी प्रावधान किया गया है कि अंग्रेजी भाषा में भी केंद्र सरकार अपना कामकाज तब तक कर सकती है जब तक हिंदी पूरी तरह राजभाषा के रूप में स्वीकार्य नहीं हो जाती है। अब हम उस, उसके उद्देश्यों के बारे में जानेंगे, अर्थात karyalayi hindi के उद्देश्य क्या हैं। karyalayi hindi हिंदी भाषा की वह प्रयुक्ति है जिसका प्रयोग सरकारी, अर्ध सरकारी और गैर सरकारी कार्यालयों में किया जाता है। karyalayi hindi जो है वह कहाँ कहाँ प्रयोग होती है? सरकारी, अर्ध सरकारी, गैर सरकारी कार्यालयों में किया जाता है। देश के राजनैतिक, शैक्षणिक, साहित्यिक, आर्थिक, सुरक्षात्मक, सामाजिक आदि अनेक इकाई आती हैं इसमें। इन्हीं इकाई में प्रयुक्त साहित्य karyalayi hindi कहलाता है। इस karyalayi साहित्य में सरकार के karyalayi कार्यवृत्तों को विवरण होता है। सरकारी पदों और कार्यकलापों को सर्वमान्य संज्ञा देने और विभिन्न विनिमय बनाना, अंतर मंत्रालयी और अंतर विभागीय पत्र व्यवहार आदि। जैसे कि इतनी बातें सुनने के पश्चात आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर karyalayi hindi क्या होती है। कार्यालयों में प्रयोग की जाने वाली हिंदी एक karyalayi hindi होती है, आप इसको समझ सकते हैं। आप विद्वानों के द्वारा कुछ परिभाषाओं को लिख देंगे, किसी विद्वान का नाम लिख के उनकी परिभाषा लिख देंगे, अगर आपके एग्जाम में आता है तो आपको बहुत अच्छे अंक प्राप्त हो जाएंगे। आपको विस्तार में पूछ ले तो आप अच्छे से लिख सकते हैं, क्योंकि आप उसके विषय में जान गए हैं कि karyalayi hindi का प्रयोग जो है सरकारी, अर्ध सरकारी, गैर सरकारी सभी कार्यालयों में होता है, क्या-क्या पत्राचार्यों में होता है, सभी बातें आप लिख सकते हैं, उसका स्वरूप लिख सकते हैं, अभिप्राय लिख सकते हैं और, और उसके उद्देश्यों के बारे में हम पढ़ ही रहे हैं। इस karyalayi hindi sahitya की अपनी विशिष्ट भाषा होती है और जिसमें karyalayi प्रयुक्त की भाषागत संरचना, शाब्दिक अन्विति महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। karyalayi sahitya के अनुसार karyalayi भाषा का स्वरूप निर्धारित होता है। टिप्पण, टिप्पणी, प्रारूप लेखन, पत्राचार, प्रतिवेदन से लेकर सरकारी नीति संबंधी विवरण तक के साहित्य की भाषा अपने अपने। इसके आगे हम चलिए देखते हैं कि karyalayi sahitya की प्रकृति के आधार पर karyalayi भाषा के उद्देश्य क्या-क्या माने जाते हैं। पहला उद्देश्य इसका होता है निर्वैयक्तिकता। कार्यालय में सामान्यतः कोई व्यक्तिगत नहीं होता है। सभी कार्यालयों में कार्य करने का तरीका एवं अधिकार स्पष्ट किए होते हैं और इन कार्यालयों में कार्य करने से पूर्व अधिकारी या कर्मचारी के अधिकार स्पष्ट कर दिए जाते हैं। अर्थात किसी भी कार्यालय में जब अधिकारी या कर्मचारी आते हैं तो उनके अधिकारों को स्पष्ट रूप से बता दिया जाता है। ऐसा नहीं है कि जो भी अधिकारी बने उसको अपने अधिकार न पता हो, और इन्हीं अधिकार क्षेत्र में रहकर व्यक्तियों को कार्य करना होता है। अधिकारियों एवं कर्मचारियों के अपने अपने स्तर एवं अधिकार होते हैं। सभी कार्यालयों में उच्च पदस्थ अधिकारी उनके अधीन अधिकारियों को कार्य करने के आदेश दे सकता है। अर्थात जो उच्च पदस्थ होगा, आपको यह तो पता ही होगा, ये आम बात है एक प्रकार से कि जो उच्च पद अधिकारी होगा वह अपने अधीन अधिकारियों को आर्डर दे सकता है, वह भी उसके एक प्रकार से अधिकार जितना है उतना ही दे सकता है। यह आदेश उनके अधिकार क्षेत्र में सीमित होते हैं। वह अधिकारी व्यक्तिगत निजी कार्यों को इनमें शामिल नहीं कर सकता है। और इसी तरह उच्च पदस्थ अधिकारियों के आदेशों या सूचनाओं पर उनके नीचे के अधिकारी वह कार्य स्वयं कर सकते हैं या उन्हें आवश्यकतानुसार उनसे भी नीचे के अधिकारी या कर्मचारियों को संप्रेषित कर सकते हैं। पूर्व आपको बता दें, फिर आपको यह बात समझाते हैं। वह अधिकारी व्यक्तिगत रूप से कुछ न कुछ निर्वैयक्तिक रूप में कहता है, जैसे पत्र भेजा जा रहा है, सूचित किया जा रहा है आदि। इसीलिए karyalayi के सभी पत्रादि प्रशासन की ओर से लिखे जाते हैं और यही कारण है कि karyalayi hindi में कर्मवाच्य की प्रधानता होती है। जैसे मंत्रालय की सहमति स्वीकृति प्राप्त कर ली गई है, सहमति या स्वीकृति दोनों एक शब्द है, मंत्रालय की सहमति प्राप्त कर ली गई है। ये कर्मवाच्य की प्रधानता इसमें आपको दिख रही है। तदनुसार यह निर्णय लिया गया है कि सहानुभूतिपूर्वक विचार के लिए ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है, अनुमोदन की आशा है, कृपया तत्काल कार्यवाही की जाए। अब आपको यह बात समझाते हैं, जैसे कोई भी उच्च अधिकारी हो अपने अधीन अधिकारियों को कोई भी आदेश दे सकता है और उस आदेश को वह जो अधीन अधिकारी है उसको वह स्वयं करे या फिर अपने अधीन अधिकारियों को वह आर्डर दे सकता है, वह जो कार्य करने को हो वह कह सकता है या फिर वह स्वयं कर सकता है, उसकी इच्छा पर है। आगे देखेंगे हम अगला क्या उद्देश्य है karyalayi hindi का, तथ्यों में स्वपूर्णता और स्पष्टता। karyalayi hindi का स्वरूप जो है वह सरल, स्पष्ट तथा सुबोध होना चाहिए। इस हिंदी का वह स्वरूप विभिन्न प्रशासनिक कार्य कार्यों के लिए सरकारी तथा कार्यालयों में स्पष्ट होना चाहिए। karyalayi hindi में तथ्यों पर अधिक बल दिया जाता है, साथ में यह अपेक्षा की जाती है कि वे तथ्य अपना आप में पूर्ण व स्पष्ट हों। जैसे कि कोई भी जो आदेश दिया जाए या जो पत्राचार संप्रेषित किया जाए, भेजा जाए, उसमें जो भी भाषा है वह karyalayi hindi तो प्रयोग होगी ही, लेकिन उसका इस प्रकार से प्रयोग हो कि वह बहुत सरल और सुगम हो, अर्थात समझने योग्य हो, उसमें पूरा अर्थ स्पष्ट होना चाहिए। ऐसा ना हो कि आधी बात ही उसमें बोली जाए, पूरी बात ना की जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। यह karyalayi hindi के उद्देश्य में आता है, क्योंकि अगर आप किसी भी बात को पूरा नहीं बोलते हैं, आधा ही भेज देंगे तो उस पत्र का कोई भी मतलब नहीं होगा। प्रशासन के क्षेत्र में संदेह और भ्रांति को अलंकार नहीं, भाषा का दोष माना जाता है और इसके अभाव में कभी-कभी पत्रों की उपेक्षा भी हो जाती है, कार्यवाही में विलंब हो जाती है। अगर आप अपनी बात को पूर्णतः किसी पत्र में, किसी आप एप्लीकेशन में रखेंगे ही नहीं तो जो उच्च अधिकारी होगा आपकी बातों को समझेगा ही नहीं, तो आपके जो कार्यवाही है उसको करेगा कैसे। karyalayi पत्रों में स्पष्ट बातें विचार निर्णय में बाधा ला सकते हैं। जैसे कि अगर आपकी बात अस्पष्ट है तो आपके जो एप्लीकेशन है उसका रिजल्ट आने में, उसका निर्णय आने में विलंब हो सकता है या उसको निर्णय आए ही ना, बाधा भी आ सकती है। किसी बात का संस्मरण करना है तो मूल पत्र की पत्र संख्या अवश्य लिखनी चाहिए, वहाँ संस्मरण केवल अस्पष्ट और अधूरा रह जाएगा। आगे देखेंगे यथासंभव असंदिग्धता। प्रशासन हेतु विभिन्न कार्यालयों में हिंदी का प्रयोग किया जाता है। karyalayi hindi का रूप सामान्य बोलचाल की हिंदी से बहुत कुछ भिन्न होता है और इस भिन्नता का प्रमुख कारण है karyalayi hindi की विशिष्ट प्रयुक्ति, शब्दावली एवं वाक्य संरचना। इस आधारभूत संरचना में सामान्य बोलचाल तथा प्रादेशिक भाषा का प्रभाव पड़ना स्वाभाविक है, परंतु इस कारण विचारों में, वाक्यों में क्लिष्टता आ सकती है। यदि भाषा क्लिष्ट, अस्पष्ट और अप्रचलित प्रयोग होता है तो संदिग्धता की गुंजाइश होती है। मतलब एक प्रकार से संदिग्धता उसमें नहीं आनी चाहिए, मतलब कोई कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए। जो भी बात आप लिखें स्पष्ट लिखें, उसमें संदिग्धतार्थकता नहीं आनी चाहिए। प्रशासन के लिए घातक हो सकती है यह बात। जो मूल बात कही गई है उसका एक ही अर्थ होना चाहिए। द्विअर्थी या अनेकार्थी होने से कार्यवाही में या तो बाधा पड़ती है, उसमें कोई गलती होने की संभावना होती है। अब यह बात आप अवश्य समझ रहे होंगे, जैसे कि आप अगर कोई एप्लीकेशन दे रहे हैं तो उसमें बात आपकी स्पष्ट होनी चाहिए कि मैं बीमार हूँ, इसलिए डॉक्टर ने मुझे आराम करने के लिए एक सलाह दी हुई है, इसलिए मैं कल कॉलेज नहीं आ पाऊँगा। ये बात जब आप स्पष्ट रूप से लिखेंगे और उनसे निवेदन करेंगे, कृपया आप एक दिन की अवकाश या दो दिन का अवकाश हमें प्राप्त करने की कृपया करें। जब आप स्पष्ट रूप से अपनी पूरी बात लिखेंगे तभी आपको एक प्रकार से लीव मिलेगी। तो वही बात कही जा रही है, कोई भी उसमें कन्फ्यूजन न रहे, संदिग्धता न रहे, संदेह अलंकार को इसमें दोष माना जाता है। आगे देखेंगे अगला पॉइंट क्या है, वर्णनात्मकता। karyalayi hindi में महत्वपूर्ण बातों का वर्णन आवश्यक होता है। karyalayi hindi में आवश्यक तथ्यों का विवरण देना चाहिए। इस विवरण से संबंधित विषय की सारी सामग्री को क्रमवार दिया जाता है। इसमें प्रत्येक मामले का संक्षिप्त विवरण कर देते हुए मुख्य तथ्य का परिचय दिया जाता है। उसके बाद ही निष्कर्ष देना उचित समझा जाता है। तथ्यों का वर्णन देने से मूल्यांकन की गुंजाइश कम रहती है, अतः karyalayi hindi में तथ्यों का सही सही निरूपण होना आवश्यक होता है। पांचवा इसमें क्या है पॉइंट, तकनीकी अर्ध तकनीकी भाषा प्रयोग। karyalayi भाषा मुख्यतः तकनीकी अर्ध तकनीकी होती है और इसी कारण सरकारी कामकाज की भाषा के रूप में प्रयुक्त होने वाले शब्द या वाक्य किसी विशेष क्षेत्र के लिए रूढ़ हो जाते हैं और इन शब्दों या वाक्यों का प्रयोग इससे बाहर किया जाए तो वे अटपटे लगते हैं। तकनीकी भाषा सामान्य बोलचाल की हिंदी में प्रायः जो है सार्थक और उपयुक्त नहीं होती है, किंतु यह बात ध्यान देने योग्य है कि karyalayi hindi शब्दावली और वाक्य विन्यास हिंदी की प्रकृति में अनुकूल होती है। karyalayi hindi अंग्रेजी वाक्य विन्यास से अधिक प्रभावित है, क्योंकि हिंदी में वाक्य अंग्रेजी वाक्यों के अनुवाद के माध्यम से आए हुए हैं। इस प्रकार हमने karyalayi hindi के परिभाषा को, अर्थ को, अभिप्राय को, स्वरूप को, उसके क्षेत्र को अच्छे से समझ लिया। यह था हमारा चैप्टर फर्स्ट। चैप्टर सेकंड आपका जल्द ही आएगा और चैनल पर बने रहिए। कोई भी प्रश्न आपको समझ में ना आया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।